खंबा घनी mharo Rajasthan परिवार पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो सारे M R P Ns? I hope आप सब बहुत अच्छे हो। और current affairs के अंदर आज हम कंटिन्यू करेंगे मई महीने के पर्सन्स, इंपॉर्टेंट पर्सन्स कौन-कौन से हैं, और अगर टाइम अलाउ करेगा तो हम जून महीने के भी आज वाली वीडियो में ही स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। कल की वीडियो स्टक हो गई थी बीच में, ठीक है, झंडू बाम होता है, यूपीएस ने वर्क करना ऑफ कर दिया था, तो ऐसा कुछ गड़बड़ हुआ तो वीडियो वहीं पर ही पॉज हो गया और मैं आप लोगों को लाइक सब्सक्राइब शेयर भी नहीं बोल पाई, घनी घनी राम राम भी नहीं बोल पाई, तो आज वो दो बार बोलेंगे, ठीक है। जो नए मेंबर्स हमारे साथ जुड़ रहे हैं उनको अपने बारे में बताती हूँ। मेरा नाम Dr. Taruna Sharma है, Unacademy प्लस पे मैं एजुकेटर इन चीफ हूँ। आप सबके लिए स्टडी सिंप्लीफायर फॉर सक्सेस। जो नए मेंबर्स जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको सारे लेटेस्ट अपडेट्स मिल जाए। सब्सक्राइब करने के बाद घंटे पे क्लिक और घंटे के बाद ऑल पे क्लिक ताकि आपका एक भी वीडियो मिस ना हो। जिन बच्चों का current affairs का इसका पहला पार्ट मिस हुआ है वो इस क्लास के बाद वो वाला सेशन जाके देख लीजिएगा, ठीक है। और उसकी प्लेलिस्ट है Rajasthan Current Affairs, ठीक है, तो वहां पे आपको मिल जाएगा। इवन कल का ये वीडियो है, डायरेक्ट वीडियोस में देखेंगे तो भी मिल जाएगा। इसके साथ साथ आप मेरी free live classes कहाँ पे देख सकते हैं, Unacademy के लर्निंग ऐप पे देख सकते हैं। वहां पे आपको एक अनलॉक कोड मांगा जाता है, MRP10 code लगाएंगे, mharo Rajasthan परिवार का कोड है, आपको free live class में एंट्री मिल जाएगी। मेरी लाइव क्लास आज होगी रात को 9 बजे, तो आप लोग देख ही रहेगा जरूर। mharo Rajasthan पे सबको पधारना है, ठीक है। और सुबह 8 बजे लेती हूँ मैं, रात को 9 बजे लेती हूँ, तो अभी आप रात को 9 बजे वाली क्लास में आइएगा, कल सुबह 8 बजे वाली क्लास में आएगा, ठीक है। इसके साथ साथ Unacademy पर बहुत सारे Learners मुझसे पूछते हैं कोई पेड कोर्स है, प्लस कोर्स है। जी हाँ, तो बिल्कुल है। आप सभी एग्जाम्स की तैयारी, चाहे आप कॉलेज लेक्चरर की कर रहे हो, चाहे आरएस की कर रहे हो, चाहे आप रीट की कर रहे हो, पटवारी की कर रहे हो, सब इंस्पेक्टर एग्जाम की कर रहे हो, सबकी तैयारी, या फिर आरयूवीएनएल की तैयारी कर रहे हो, एक ही Subscription में आपको मिल जाएगी। और अभी बेस्ट ऑफर चल रहा है, 12 महीने के Subscription के साथ 2 महीने का Subscription फ्री, 24 महीने के Subscription के साथ 3 महीने का Subscription फ्री। आरएस वाले बच्चों को मैं 2 साल का Subscription लेने का बोलती हूँ, बाकी स्टूडेंट्स को 1 साल का, कॉलेज लेक्चरर वालों को 3 महीने का, ठीक है। इसके साथ साथ MRP10 code लगाने पे 10% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलता है, लेकिन इसके लिए आपको ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं, कई बार कोड गलत लग जाता है, इस तरह की प्रॉब्लम आती है, तो लिंक जो है आपको लाइव चैट के पिन सेक्शन कमेंट में दिखेगा और दूसरे जो कमेंट्स होते हैं उसमें भी मैं पिन करके रखती हूँ आजकल, ताकि आप लोग फटाक से ज्वाइन कर ले, कोई आपको परेशानी ना हो। आईफोन से मत करना, एंड्रॉइड से करो, लैपटॉप से करो, फिर प्ले जहां मर्जी करना है आप अपनी मर्जी से कर सकते हो, ठीक है। अपकमिंग बैचेस बता देती हूँ। 25 जून को आरएस प्रीलिम्स का बैच आ रहा है, इसमें मेरी क्लास बच्चे शुरू होगी 7 जुलाई से। राजस्थान आर्ट एंड कल्चर पढ़ाऊंगी RAS sub inspector college lecturer exam के लिए। एक कोर्स आ रहा है 30 जून को, मेरा सब्जेक्ट वही रहेगा। अभी फिलहाल के लिए राजस्थान आर्ट एंड कल्चर मैं आप लोगों को पढ़ाने वाली हूँ।
दूसरे सब्जेक्ट्स के लिए अगर आप लोग मुझसे ही Rajasthan GK पढ़ना चाहते हैं या और सब्जेक्ट्स पढ़ना चाहते हैं जैसे Indian polity, Indian art and culture, तो आप मेरे पुराने रिकॉर्डेड कोर्सेज देख सकते हैं। जब भी आप प्लस ज्वाइन करें मुझसे कनेक्ट कर लीजिएगा टेलीग्राम के थ्रू, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगी, ठीक है। और ये MRP10 जो कोड है ये हर कैटेगरी में अवेलेबल है, ठीक है। यूनिवर्सल कोड है, mharo Rajasthan पढ़ेगा भी बढ़ेगा भी, तो इस कोड को आप किसी के भी साथ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर लेते हैं। किसी को एसएससी का Subscription लेना है, किसी को नेट का लेना है, किसी भी कैटेगरी में नीट में लेना है, तो ये वैलिड है। तो आइए स्टार्ट करते हैं राजस्थान में PERSONS। कल वाली क्लास में ये सारे तो हमने कर लिए थे। अच्छा चले देखते हैं, रुके मैं सीधा स्लाइड ही निकाल लेती हूँ, है ना, ताकि हम बनेश्वर धाम पे थे I believe, है ना। यस यस यस, चले बनेश्वर धाम पे थे हम, वहीं से शुरुआत करते हैं। ये क्वेश्चन तो हमने कर लिया था ट्राइबल्स का। ट्राइबल्स का जो ट्रस्ट सेंटर है बनेश्वर धाम, ठीक है, उसकी जो है बनेश्वर धाम डेवलपमेंट बोर्ड, बनेश्वर धाम विकास बोर्ड जो बनाया गया है उसके अध्यक्ष के रूप में किसको चुना गया है, कौन होंगे इसके अध्यक्ष? अच्युतानंद महाराज जी। कौन होंगे? अच्युतानंद महाराज जी होंगे। इसके बाद डिटेल देखते हैं हम, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये बनेश्वर धाम बोर्ड की जो अनाउंसमेंट हुई थी, कब हुई थी बच्चे? 2019 के बजट में हुई थी, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ने की थी, ठीक है। तो ये पॉइंट याद रखना है हमें। अभी ये अपॉइंटमेंट हुई है 9 अप्रैल को, ये कोई नहीं पूछेगा अपॉइंटमेंट कब हुई, डेट वगैरह इसमें तो शायद नहीं पूछते हैं, नहीं पूछेंगे, ठीक है। इसके अंदर टोटल कितने मेंबर्स होंगे, जो क्वेश्चन यहां से बन सकते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो आ, इसके अंदर चेयरमैन को मिला के, मेंबर को मिला के, मेंबर सेक्रेटरी यानी कि अध्यक्ष, ठीक है, सदस्य और सदस्य सचिव को मिला के बनेश्वर धाम बोर्ड की जो ये बनेगा इसके अंदर टोटल कितने मेंबर्स होंगे। पेन क्यों नहीं चल रहा है, क्या हो रहा है, रुके एक सेकंड, रुके बस एक सेकंड लूंगी। 27, 27 मेंबर्स होंगे। कितने मेंबर्स होंगे? 27 मेंबर्स होंगे। इसको याद कैसे करोगे? बनेश्वर धाम में अणा आ रहा है, देखो कहाँ है बनेश्वर धाम अपना, ये रहा, अणा आ रहा है। अणा से अगर मैं बोलूं नंबर कौन सा बन रहा है, 9 नंबर बन रहा है, 9 नंबर बन रहा है। इसको आप डिवाइड कर दो, ऐसे याद कर लो, आ, नौ तिया सत्ताईस होता है, तो 2 और 7 इनका सम भी 9 आएगा। तो ये कहीं ना कहीं आपको हेल्प कर जाएगा, आपको याद रह जाएगा कि इस बोर्ड में कितने मेंबर्स हैं टोटल, तो 27 मेंबर है, चेयरमैन मिला के मेंबर सेक्रेटरी को मिला के, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं और इसकी खास बात क्या है। इसके अंदर सदस्य, क्या सारे सदस्य सिर्फ राजस्थान से होंगे? नहीं। अब बनेश्वर धाम क्या है, अपने डूंगरपुर में है, यहाँ पड़ता है, तो जो पड़ोसी राज्य हैं उनकी भी श्रद्धा का केंद्र है, वो लोग भी आते हैं। तो दक्षिण के पड़ोसी राज्य अपने कौन कौन से हैं? एक हुआ गुजरात और इधर से हुआ मध्य प्रदेश। तो इस बोर्ड के अंदर मध्य प्रदेश के भी मेंबर्स रहेंगे और गुजरात के भी मेंबर्स रहेंगे। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमें याद रखना है, ठीक है। कितने कितने मेंबर्स रहेंगे? राजस्थान से 6 मेंबर्स, क्योंकि हमारे इधर का है तो सबसे ज्यादा, एमपी और गुजरात से तीन तीन मेंबर्स लिए जाएंगे, ठीक है। एमपी और गुजरात से कितने मेंबर्स लिए जाएंगे? तीन तीन मेंबर्स लिए जाएंगे। तो आसान है याद करना, ठीक है। ये हो गया। इसके बाद जो है ये पूछा जा सकता है बनेश्वर धाम डेवलपमेंट बोर्ड का प्रशासन कौन करेगा, एडमिनिस्ट्रेशन किसके द्वारा किया जाएगा, तो कौन करेगा? देवस्थान विभाग, ठीक है, किसके द्वारा किया जाएगा? देवस्थान डिपार्टमेंट जो है, जो आरएस का एग्जाम दोगे उसके अंदर पोस्ट मिलती है देवस्थान विभाग की आपको, तो उसके अंदर इसको डिसाइड किया जाएगा। क्लियर है सबको? ये हो गया। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, स्ट्रक्चर कैसा होगा इस डेवलपमेंट बोर्ड का। एक तो अध्यक्ष होंगे जो हमने पढ़ लिया, अच्युतानंद जी महाराज, ये जो हैं पीठाधीश्वर हैं हरि मंदिर के, पीठाधीश्वर हरि मंदिर बनेश्वर धाम के। मेंबर सेक्रेटरी कौन होंगे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। मेंबर सेक्रेटरी यानी कि सदस्य सचिव कौन होंगे, तो यहाँ पे बच्चे करके आ सकते हैं डूंगरपुर के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ऑप्शन में देंगे, लेकिन नहीं, यहाँ के जो सदस्य सचिव हैं आपको याद रखना है एडीसी है, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर डूंगरपुर, ठीक है। क्या आ जाएगा? अतिरिक्त जिला कलेक्टर डूंगरपुर। ये पॉइंट याद रखना, भूलना मत। मेंबर सेक्रेटरी कौन है? ADC, additional district collector. Clear है? चलिए आगे देखते हैं, ठीक है। मेंबर्स कौन कौन होंगे? मेंबर्स में आएंगे डीसी ऑफ डूंगरपुर बांसवाड़ा, ठीक है, याद कर लेना। सदस्य है डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जिलाधीश डूंगरपुर के भी, साथ में बांसवाड़ा के भी, बागड़ रीजन के, ठीक है, वो सदस्य है। सदस्य सचिव पूछे तो एडीसी, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, याद रखोगे? बोलो जल्दी से बताओ मुझे, यस मैम करके टाइप करो। और इसमें किस किस को लिया गया है? टूरिज्म ऑफिसर को लिया गया है, art and culture department, revenue department, PWD, forest, water, Panchayati Raj, development, mines, मतलब सारे डिपार्टमेंट आ गए कुल मिला के। इतना इसमें से मुझे नहीं लग रहा कोई पूछने वाला है। पर्यटन अधिकारी, कला संस्कृति विभाग के, राजस्व विभाग, PWD, public works department, one वाला, जल संसाधन, पंचायती राज और खान विभाग, तो सारे के सारे विभाग इसमें आ गए। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो हमने कर लिए हैं, ठीक है। चले उसके बाद और कौन कौन होंगे, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है। एक एक सदस्य बच्चे लिया जाएगा। शिवालय टेम्पल ट्रस्ट से, बनेश्वर धाम में तो भोलेनाथ का स्थान ऐसे याद कर लो, शिवालय टेम्पल ट्रस्ट से, वाल्मीकि मंदिर से और ब्रह्मा मंदिर से, ठीक है। तो याद रख लो, शिवालय टेम्पल ट्रस्ट, वाल्मीकि मंदिर और ब्रह्मा मंदिर, यहाँ से एक एक सदस्य को लिया जाएगा, याद कर लोगे, ठीक है। और इनको नॉमिनेट कौन करेगा? इन तीन सदस्यों को, शिवालय टेम्पल ट्रस्ट, ब्रह्मा मंदिर, वाल्मीकि मंदिर, इनको जो है पीठाधीश्वर जो है बनेश्वर धाम के अच्युतानंद महाराज जी, उनके द्वारा नॉमिनेट किया जाएगा, नामांकित किया जाएगा, ठीक है। ये मैंने आपको बताई दिया। तीन मेंबर राजस्थान से रिप्रेजेंटेटिव होंगे, छह राजस्थान से, तीन गुजरात से और तीन मध्य प्रदेश से, ठीक है। देख लीजिए और पीडीएफ मिल जाएगी सबको, ठीक है। आप भी कहोगे परेशान बोलते बोलते रहते, देती वेती हूँ नहीं है ना, ऐसे कर सोच रहे होंगे ना, दूंगी आज, कोशिश करूंगी पक्का डाल दूं, आज नहीं तो कल तो हंड्रेड हंड्रेड परसेंट डाल दूंगी, ठीक है। चले बनेश्वर धाम के बारे में और स्टैटिक पार्ट से, स्टैटिक जीके से कहां से क्वेश्चन आ सकते हैं वो करते हैं। बनेश्वर धाम कौन सी नदी के संगम पे बना हुआ है? तो पता है ना सबको, सोम और माही नदी के, क्वेश्चन आ जाएगा ये, सोम और माही नदी के जो है संगम पे क्या बना हुआ है, बनेश्वर धाम, सोम माही जाखम, आपको याद होगा बनेश्वर धाम है ना, जहां पे हर साल मेला लगता है माघ की पूर्णिमा को, सोम माही जाखम। अब अगला क्वेश्चन आएगा यहाँ पे कि ये कौन सी पंचायत समिति का पार्ट है, कौन सी ग्राम पंचायत का पार्ट है, ठीक है। तो पंचायत समिति आपको याद रखनी है साबला। बनेश्वर धाम कौन सी पंचायत समिति के अंदर आता है, साबला पंचायत समिति के अंदर। ग्राम पंचायत कौन सी है, दौलपुरा, रेवेन्यू विलेज ऑफ राजस्व गांव है दौलपुरा का, जहां पे बनेश्वर धाम पड़ता है। अब याद कैसे करोगे, देखो गुजरात से लोग आ रहे हैं, गुजरात से कौन सी कम्युनिटी के लोग आएंगे, मारवाड़ी कम्युनिटी के लोग। किस लिए, वो चाहते हैं कि हमारे घर में धन सब कुछ हर्ष पुष्ट रहे हम लोग, ठीक है। तो आपको याद करना है स्टेटमेंट, बनेश्वर धाम में सबके सब दौलत के लिए आते हैं, दौलत मांगने के लिए आते हैं। याद कर लोगे, बनेश्वर धाम में सबके सब दौलत मांगने के लिए आते हैं, तो सबके सबसे याद कर लो साबला समिति, साबला पंचायत समिति, दौलत मांगने के लिए आ रहे तो दौलपुरा गांव हो गया, रेवेन्यू गांव, राजस्व गांव कौन सा हो गया बच्चे, दौलपुरा हो गया, जहां पे बनेश्वर धाम बसा हुआ है, ठीक है, क्लियर है। अच्छा, इसके अंदर इस साइड पे बनेश्वर धाम पे कौन कौन से मंदिर है, देखो याद करना, रामकृष्ण मंदिर, बनेश्वर बनेश्वर इसको क्या बोलते हैं हिंदी में, बनेश्वर शिवालय, यहाँ पे शिवालय लिख लेना, गायत्री मंदिर, ब्रह्मा मंदिर, वाल्मीकि मंदिर, ठीक है। हमने पढ़ लिया है कि ब्रह्मा मंदिर से, वाल्मीकि मंदिर से और जो शिवालय है अपना बनेश्वर शिवालय, वहां से एक एक सदस्य चुने जाएंगे, ठीक है। एक पुष्कर के अंदर ब्रह्मा जी का मंदिर है अजमेर में, दूसरा ब्रह्मा जी का मंदिर पता चल रहा है कहाँ पे है, बनेश्वर धाम के अंदर है। कई बार ये भी क्वेश्चन आता है कि एक और ब्रह्मा जी का मंदिर कहाँ पे है, तो ब्रह्मा मंदिर यहाँ पे भी है, याद कर लोगे। बनेश्वर धाम, ब्रह्मा मंदिर, वाल्मीकि, सारे बी बी से आ रहे हैं, गायत्री मंदिर, रा, राधा कृष्णा मंदिर, शिवालय, ये सारी चीजें हैं, ठीक है, क्लियर है। ये क्वेश्चन और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बनेश्वर धाम को कौन से संत जी की तपोस्थली माना जाता है, कौन से संत की तपोस्थली माना जाता है, तो आपको याद करना है लीला अवतारी संत मावजी की जो है तपोस्थली बनेश्वर धाम को माना जाता है, ठीक है, याद कर लोगे, बनेश्वर धाम को संत मावजी की तपोस्थली माना जाता है, ठीक है। तो हमने एक क्वेश्चन भले ही किया हो, लेकिन हमने सात आठ क्वेश्चन साथ में जरूर तैयार किए हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, इसकी अनाउंसमेंट ये मैंने बता दिया दो हज़ार उन्नीस के बजट में हुई थी, उस टाइम पे लागू नहीं हो पाया था, लेकिन अब जो दो साल के बाद फाइनली बनेश्वर धाम डेवलपमेंट बोर्ड, विकास बोर्ड जो है वो बन गया है, ठीक है। अच्छा, ये फिर से आ गया प्रमोशन ऑफर, ले लेना भाई, ज्वाइन कर लेना, लिंक जो है आपको दिया हुआ है लाइव चैट में, डिस्क्रिप्शन में। बारह महीने का और दो साल का Subscription ऑफर चल रहा है, दो दो महीने तीन तीन महीने का एक्स्ट्रा आपको मिल रहा है। MRP10 code लगा लेना, लिंक वैसे मैंने दे दिया है, ठीक है। चले आगे करते हैं। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छा अच्छा, हम्म, देखें 9 अप्रैल 2021 को किसको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है? किस चीज के अंदर? जर्नलिज्म के अंदर, पत्रकारिता में गेम चेंजर के रूप में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड किसको दिया गया? ये किसने दिया है? मीडिया न्यूज द्वारा दिया गया है, मीडिया न्यूज फॉर you ने दिया है, ठीक है। अप्रैल 2021 में पत्रकारिता के लिए गेम चेंजर के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड। तो ऑप्शन है बच्चे अपने बाबूलाल मरोटिया, गुलाब कोठारी, बद्रीनाथ या फिर भूपेंद्र दक, किसको ये अवार्ड दिया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, media news you for you ने दिया है, ठीक है। तो आइए इसका आंसर देखते हैं। I hope आप सबने प्लान कर लिया होगा क्या आंसर बनता है इसका। आ, चले, हाँ, तो इसका आंसर है गुलाब कोठारी। क्यों इंपॉर्टेंट है? पत्रिका ग्रुप के एडिटर इन चीफ जो है उनको दिया गया है। पत्रिका ग्रुप के जो राजस्थान पत्रिका पढ़ते हो ना, उसके एडिटर इन चीफ जो संपादक है, मुख्य संपादक गुलाब कोठारी जी को ये अवार्ड दिया गया है, लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड, पत्रकारिता में गेम चेंजर के लिए। याद कर लोगे गुलाब कोठारी, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, ठीक है। इनको ये अवार्ड किस लिए दिया गया? जर्नलिज्म तो फियरलेस होना चाहिए, जब आप ऑनेस्टी से काम करते हो आपको डर नहीं लगता किसी चीज से, ठीक है। तो fearless, inspirational, credible, public friendly journalism, वैदिक साइंस में भी, लिटरेचर में भी, तो इन सारी चीजों में बहुत अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन इनका रहा, इसके लिए इनको अवार्ड दिया गया, ठीक है। ये अवार्ड वर्चुअल प्रोग्राम में दिया है, दूर दूर से मीडिया न्यूज फॉर you ने इसको दिया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका बच्चे, देखिएगा, याद रख लोगे ना, गुलाब कोठारी, ठीक है। कौन से सीनियर मिनिएचर आर्टिस्ट को, किस वरिष्ठ लघु कलाकार को अप्रैल 2021 में राजस्थान हैंडीक्राफ्ट रत्न अवार्ड, राजस्थान हस्तशिल्प रत्न पुरस्कार से जो है सम्मानित किया गया है? बाबूलाल मरोटिया जी, गुलाब कोठारी, बद्रीनाथ या फिर भूपेंद्र दक। अब इसमें एलिमिनेट तो कर सकते हो, गुलाब कोठारी तो बड़े आराम से एलिमिनेट हो रहा है, ठीक है। तो कौन सा बचेगा बताइएगा जरा। इसका आंसर आएगा मिनिएचर आर्टिस्ट है ना, तो याद करो बाबूलाल मरोटिया, मैं याद करती हूँ, वो पेंटिंग जरूर छोटी छोटी बनाते हैं, खुद जो है बहुत मोटे हट्टे कट्टे हैं, ऐसे याद कर लो, ठीक है। पेंटिंग बनाते हैं, ये याद करने के लिए बहुत बड़ी रिस्पेक्ट, डिस्क्लेमर साथ में, ताकि आप बच्चों को याद हो जाए, ठीक है। ऐसे याद कर लो, बाबूलाल मतलब बाबू गोल मटोल से हैं, मोटे हेल्दी हट्टे कट्टे, लेकिन जो पेंटिंग बनाते हैं वो कौन से बनाते हैं? राजस्थान की मिनिएचर आर्टिस्ट, लघु जो पेंटिंग होती है, लघु चित्रकला वो करते हैं, तो आपको याद रह जाएगा, ठीक है। बाबूलाल मरोटिया जी कौन कौन सी पेंटिंग के लिए फेमस है? जयपुर शैली के लिए, कोटा शैली के लिए, किशनगढ़ शैली के लिए, इसके अलावा इंडियन पेंटिंग स्टाइल्स के लिए भी फेमस है। इंडियन पेंटिंग स्टाइल कौन कौन से बच्चे? अपने इधर मध्य प्रदेश में कौन सा पठार पड़ेगा, राजस्थान के पास इधर दक्षिण साइड में मालवा पठार, तो मालवा स्टाइल ऑफ पेंटिंग के लिए जाने जाते हैं, बासोली स्टाइल ऑफ पेंटिंग के लिए और कांडवा स्टाइल ऑफ पेंटिंग के लिए भी जाने जाते हैं, ठीक है। याद कर लोगे, मालवा, बासोली और एक और कौन सा है साथ में, कांडवा, ठीक है। अब ये याद ही करने पड़ेंगे, ठीक है। इन्हें जो है इससे पहले शिल्प गुरु सम्मान भी मिल चुका है, शिल्प गुरु सम्मान भी इनको पहले ही मिल चुका है। क्लियर है सबको? भूलोगे तो नहीं? I hope नहीं भूलोगे हमारे एमआरपीएंस भाई, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन आप पढ़ो, मैं एक मिनट देना जरा मुझे। हाँ पढ़ो, शाबाश, पानी पी रही हूँ बस। हाँ ठीक है, 7 अप्रैल 2021 को किस आईपीएस ऑफिसर को, किस आईपीएस ऑफिसर को राजस्थान पुलिस कमीशन, राजस्थान पुलिस आयोग के सचिव के रूप में नियुक्त किया गया? इससे पहले हमने कौन सी इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी पढ़ी थी? Director general of police. Director general of police मैंने बताया था पुलिस वाला जो है अगर लाठी नहीं चलाएगा तो बात कैसे बनेगा, तो उसमें आंसर आया था लाठर, ठीक है, उनका सरनेम था डीजीपी जो बने थे लाठर, ठीक है, तो वो किया था हमने। यहाँ पे आंसर आएगा भूपेंद्र दक। किसको सचिव बनाया गया है? भूपेंद्र दक जी को जो है सचिन बनाया, सचिव बनाया गया है। तो याद कर लो, दक से डांट से याद कर लो कि डांट मारने वाला बंदा चाहिए पुलिस में तो, ठीक है, तो भूपेंद्र दक। और present director general of police कौन है? मैंने पहले बताया मोहन लाल लाठर। तो ये हमने लाठर सरनेम से याद किया था, लाठी खा के ही जो है दक, या तो डर याद कर लो, लोग डर जाते हैं, वैसे आपको याद हो ही जाएगा। भूपेंद्र डक और मोहन लाल लाठर। क्लियर है सबको? भूपेंद्र दक क्या बने हैं? सचिव बने हैं। क्लियर है? I hope सबको क्लियर होगा ही, ठीक है। चले आगे देखते हैं। अरे वाह, जून के current affairs आ रहे हैं। जून के इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज, पर्सनैलिटी यानी कि व्यक्ति जो रहे हैं न्यूज़ में उनके बारे में हम लोग कर रहे हैं, ठीक है, वो कवर कर रहे हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आपको लगता है mharo Rajasthan के किसी दूर दराज के गांव में बैठे बच्चे को current affairs का वीडियो काम आ सकता है तो शेयर भी कर दीजिएगा। और बहुत सारे लेटेस्ट वीडियो अपडेट्स के लिए क्या कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर अभी तक नहीं किया है। वीडियो पसंद आता है तो कॉमेंट्स भी जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चले तो हम जून के स्टार्ट करने लगे, राइट। हाँ, यहाँ पे जो मैं आपको क्वेश्चंस ले रही हूँ, ठीक है, डायरेक्ट पढ़ा रही हूँ क्वेश्चन फॉर्मेट में। इन current affairs का आपका टेस्ट लिया जाएगा संडे को 12 बजे, ठीक है। यूट्यूब पे जितने मैं आपको current affairs पढ़ा रही हूँ इनका टेस्ट कब होगा बच्चे? संडे को 12 बजे। याद रखोगे, भूलोगे तो नहीं, आ जाओगे संडे को 12 बजे। पूरा mharo Rajasthan Unacademy पे होना चाहिए भाई। free live class है, कोड लगा के MRP10 code लगा के आप वो क्लास ज्वाइन कर सकते हो, क्लास के टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। वहां पे टेस्ट करने में एक अलग तरह का मजा आता है, एक तो पोल मिलता है आपको, ठीक है, दूसरा, आपको बाकी सारे बच्चों के साथ अपनी रैंकिंग पता चलती है कि मैं कहाँ पे स्टैंड करता हूँ, ठीक है। तो वो एक चीज़ है। वैसे तो आपको खुद की खुद की रैंकिंग डिसाइड करनी है, लेकिन स्टिल फिर भी क्योंकि हम कंपटीशन में सर्वाइव कर रहे हैं तो आपको थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि आपको कितनी इंप्रूवमेंट की जरूरत है। तो ये दो बेनिफिट्स हैं जब आप लाइव टेस्ट ज्वाइन करोगे तो आओगे संडे को 12 बजे, क्लियर है? चले स्टार्ट करते हैं संडे को 12 बजे। आ, चले let's start. हाँ, क्या क्वेश्चन है? 2 मई 2021 को, 2 मई 2021 को राजस्थान की लेजिस्लेटिव असेंबली विधानसभा के बाई इलेक्शन हुए थे, उपचुनाव, उनकी मतगणना हुई थी। तो कौन-कौन जीत के आए हैं ये क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। कौन-कौन जीत के आए हैं ये क्वेश्चन आ जाएगा। तो बाई इलेक्शंस जो हुए थे बच्चे 17 अप्रैल को हुए थे, 2 मई को तो मतगणना हुई है, और 2 मई को और कहाँ मतगणना हुई थी? वेस्ट बंगाल में, याद है 2 मई को। हाँ, तो बाई इलेक्शंस हुए अप्रैल 17 को। असेंबली इलेक्शन में कौन-कौन सी सीट्स के लिए हुए? पहले तो सीट्स ही याद करनी है। सहाड़ा, सुजानगढ़ और राजसमंद, इन तीन सीटों के लिए क्वेश्चन आ जाएगा कौन-कौन सी सीट के लिए हुए हैं, तो याद रखना है हम लोगों को सहाड़ा, सुजानगढ़ और राजसमंद, इन तीन सीटों पे क्या हुए? उपचुनाव हुए। कैसे याद करोगे? सहाड़ा, सुजानगढ़ और राजसमंद, ठीक है। तो आप याद कर लो, आप याद कर लो कि कोई सुजान बंदा जो होगा वो ही किसी का सहारा बन सकता है, ठीक है। और वो जो है राजा जो है हमारे यहाँ के मेवाड़ के राजा वैसा जरूर आराम से बन जाते हैं, ऐसे याद कर लो। तो सहारा से सहाड़ा, सुजान बंदा कोई सहारा बनेगा, सहाड़ा सुजानगढ़ कहाँ के? राजसमंद के, क्लियर है। तो इन तीन लेजिस्लेटिव असेंबली सीट्स पे क्या हुए हैं बच्चों? उपचुनाव, बाई इलेक्शंस हुए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जीते कौन कौन है इसके अंदर याद करते हैं। सहाड़ा वाली सीट से कांग्रेस की एमएलए गायत्री देवी जी जीती हैं। कौन जीती हैं? सहाड़ा सीट से कांग्रेस की एमएलए गायत्री देवी, ठीक है। सुजानगढ़ से मनोज मेघवाल, सुजानगढ़ से कौन? मनोज मेघवाल जीते हैं। और जो है, और जो है राजसमंद से, राजसमंद से कौन है आपको याद होगा, एमपी कौन है? एमपी बीजेपी की ही है Diya Kumari, national tiger conservation authority की क्या रही है, वहां पे मेंबर रही हैं, राष्ट्रीय बाघ प्राधिकरण की क्या रही हैं, संरक्षण प्राधिकरण की मेंबर रही हैं। तो राजसमंद से बीजेपी की ही एमएलए भी जीती है, एमपी भी राजसमंद से बीजेपी की आती है, एमएलए भी बीजेपी की आती है, ऐसे याद कर लो, ठीक है। तो कौन जीते हैं? दीप्ति महेश्वरी, वो दिया कुमारी, ये दीप्ति, कितना तो आसान है याद करना, मुश्किल तो नहीं है, ठीक है। तो ये जीते हैं, याद कर लोगे, याद कर लोगे। सहाड़ा से गायत्री देवी, हमें किसका सहारा है? जब इनको इलेक्शंस जीतने होते हैं ना तो गायत्री माता की माला भी उठा के बैठ जाते हैं, उससे याद कर लो। तो सहाड़ा से कांग्रेस की एमएलए कौन जीती है? गायत्री देवी, ठीक है। अब जो है दूसरी जो सीट है सुजानगढ़, ठीक है। सुजानगढ़ में याद कर लो, सुजानगढ़ बादलों की बारिश हो रही है तो बस ऐसे ही हल्का सा याद कर लो, मनोज मेघवाल, और ये तो याद रहेगा दीप्ति माहेश्वरी फ्रॉम राजसमंद, ये लोग जीते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अंदर ये जो आपकी 19 मई 2021 को बीजेपी एमएलए जो है धारियावाद से उदयपुर से, ठीक है, धारियावाद उदयपुर से जो बीजेपी एमएलए है, ये पर्सन्स में ही आएगा, न्यूज में आएगा। 19 मई 2021 को धारियावाद उदयपुर से बीजेपी एमएलए गौतम लाल मीना, इनकी जो है डेथ हो गई। किस वजह से? कोरोना की वजह से। गौतम लाल मीना जी का निधन हो गया, धारियावाद याद रखोगे, बीजेपी एमएलए, ठीक है, धारियावाद बीजेपी एमएलए, ठीक है। हम्म चलो उसके बाद जो है अभी तक कोरोना की वजह से अपने राजस्थान में चार एमएलएज का निधन हुआ है कोरोना की वजह से, और टोटल मिला के पांच एमएलएज का निधन हुआ है। मतलब एक एमएलए जो एक विधायक है उनका निधन किसी और कारण से हुआ है, चार एमएलएज का निधन जो है किसकी वजह से हुआ है? कोरोना की वजह से हुआ है। तो अब पार्टी सिचुएशन पे क्वेश्चन आ सकता है किस पार्टी के पास कितनी असेंबली सीट्स है, ठीक है। तो कांग्रेस के पास है बच्चे एक सौ छह, एक सौ छह, बीजेपी के पास है इकहत्तर, ठीक है, इंडिपेंडेंट निर्दलीय कितने हैं तेरह, ठीक है, तेरह नंबर अनलक्की नंबर माना जाता है, निर्दलीय कितने हैं तेरह, सीपीआईएम के दो हैं, एक आरएलडी के, ठीक है, तीन आरएलपी के, दो बीटीपी के, और जो है दो सीटें अभी वैकेंट है क्योंकि एक तो अभी निधन हुआ है उन्नीस मई को गौतम लाल मीना जी का, तो वो सीट तो अभी खाली ही है, ठीक है, तो ऐसे, और एक और किसी एमएलए की वजह से सीट खाली होगी, तो इसको याद कैसे करोगे? कांग्रेस के हैं बच्चों एक सौ छह, दोबारा से देखते हैं, भाजपा के इकहत्तर, ठीक है, तेरह इंडिपेंडेंट है, ठीक है। अब दो दो वाले देख लो, दो दो वाले किसके हैं? बीटी, दो सीटें खाली, दो बीटीपी के और दो सीपीआईएम के, मतलब बी और सी से जो पार्टी शुरू हो रही है उनकी दो दो खाली है, ठीक है, दो दो एमएलएज आते हैं वहां से। आरएलडी का एक है, आरएलपी के तीन है, ठीक है, तो ये हल्का सा माइंड में रखना ही पड़ेगा, आरएलडी का एक और आरएलपी के तीन है, ठीक है, क्लियर है। तो ये अभी फिलहाल हमारी सिचुएशन हो गई है, ठीक है, क्लियर है। अगला क्वेश्चन है, next question very very important, Rajasthan की कौन सी एमपी, एमपी मतलब सांसद, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को जो है bureau of inter parliamentary union, यानी कि bureau of inter parliamentary union, Hindi में भी यही बोल रहे हैं इनको, ठीक है, उसकी स्टैंडिंग कमेटी का, उसकी जो है कौन सी स्टैंडिंग कमेटी, स्थायी समिति का सदस्य अपॉइंट किया गया है 28 मई 2021 को, ठीक है। तो कौन सी है? राजसमंद से ही आएंगी दिया कुमारी, इनको अपॉइंट किया गया, इनको बड़ी की पोजीशंस मिलती है भाई, याद कर लो। इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन का जो ब्यूरो है उसकी स्थायी समिति का सदस्य किसको अपॉइंट किया गया है? राजस्थान से सांसद है Diya Kumari, BJP MLA from Rajsamand Lok Sabha constituency Diya Kumari, इनका जो है इसमें सिलेक्शन हुआ है, ये बनेगी, ठीक है, क्लियर है।
ठीक है, आईपीयू क्या है? IPU inter parliamentary union global organisation है, परमानेंट फोरम है पॉलिटिकल मल्टीलेटरल डायलॉग का, मतलब राजनीति से रिलेटेड जो बातें होती हैं, बहुपक्षीय राजनीतिक वार्ता का एक मंच है, वैश्विक संगठन है इंटर पार्लियामेंट्री यूनियन। याद कर लोगे, वैश्विक संगठन है तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये ऑटोमेटिकली अपने आप हो जाता है, सही है। चले आगे देखते हैं। हाँ, राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री जिनका हाल ही में 19 मई 2021 को निधन हुआ। 19 मई को गौतम लाल मीणा जी का हुआ जो धारियावाद से एमएलए थे, ठीक है। 19 मई को ही राजस्थान के फॉर्मर चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री जी का निधन हुआ, जिनका नाम क्या है? जगन्नाथ पहाड़िया। जगन्नाथ पहाड़िया। यहाँ पे क्वेश्चंस फॉर्मेट में क्यों नहीं दिखा रही हूँ, mcqs फॉर्मेट में संडे को टेस्ट लूंगी ताकि आप लोगों को याद रहे, चार पांच दिन बाद वहां पे टेस्ट देना तो और मजा आएगा आपको, ठीक है। जगन्नाथ पहाड़िया जी, ठीक है। कोरोना की वजह से जो है बहुत सारी राजनीतिक हस्तियां हैं जिनका निधन हुआ है, तो सिमिलरली जो हमारे पूर्व मुख्यमंत्री नहीं है जगन्नाथ पहाड़िया जी, इनका भी निधन हुआ। इनके बारे में कुछ और बातें जानते हैं। ये हरियाणा के गवर्नर भी रहे हैं। क्या रहे हैं बच्चों? हरियाणा के गवर्नर। क्वेश्चन आ जाएगा, राजस्थान पॉलिटी में पर्सनैलिटीज के ऊपर क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। और इनकी कुछ दिन, इनकी डेथ के कुछ दिनों बाद, चार दिनों के बाद ही तेईस मई को इनकी जो वाइफ थी शांति पहाड़िया जी, उनका भी कोरोना की वजह से निधन हो गया, ठीक है। ये भी जो शांति पहाड़िया जी हैं वो भी जो है वेर वेर जो है हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी है, निर्वाचन क्षेत्र है, वहां से एमएलए रही हैं और राज्यसभा सांसद भी रही हैं, ठीक है। तो आपको ज्यादा तो जगन्नाथ पहाड़िया जी का याद करना है, उन पे क्वेश्चन आने ज्यादा बनते हैं, लेकिन स्टिल राजस्थान वेर कौन सी असेंबली से एमएलए रही है तो क्वेश्चन वो पूछ ही सकते हैं, शांति पहाड़िया जी से भी पूछा जा सकता है, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीकानेर टेक्निकल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है एक मई 2021 को? किसको कुलपति जो है बनाया गया है? याद करना है ये हमें। तो इसका आंसर है अबरीश शरण विद्यार्थी जी को। किसको बनाया गया है? अबरीश शरण विद्यार्थी जी को। एक शरण बिम्बाले किया था, कहाँ पे किया था याद आ रहा है कुछ? माइंड में आ जाना चाहिए शरण नाम सुनते ही। शरण बिम्बाले, क्या मिला उनको? के के बिड़ला फाउंडेशन पुरस्कार। कौन सा पुरस्कार? सरस्वती सम्मान पुरस्कार उनको मिला है, है ना। और कौन सी क्रिएशन के लिए मिला है? सनातन के लिए मिला है। कल ही करवाया था, जिन्होंने कल वाला वीडियो नहीं देखा है जाके देखिएगा जरूर, ठीक है। गवर्नर और चांसलर जो है हमारे कलराज मिश्र जी, उन्होंने नोटिफिकेशन जो है ऑर्डर इश्यू किया गया है। क्या बीकानेर टेक्निकल यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर, वाइस चांसलर मतलब उपकुलपति होगा शायद, है ना, कुलपति नहीं आएगा, उपकुलपति आएगा बच्चों, है ना, बताना, मैं इसमें बहुत कंफ्यूजन करती हूँ, गलती होती है मुझसे ही हमेशा ही। अबरीश शरण विद्यार्थी जी को जो है वो बनाया गया, याद कर लोगे, ठीक है। हाँ, ठीक है, ये हो गया। हाँ, कितने सालों के लिए नियुक्ति हुई है ये याद कर लो, तीन सालों के लिए, ठीक है, या फिर उनकी उम्र जब तक सत्तर साल की नहीं हो जाती, तो जो भी पहले पूरा होगा, पहले तीन साल पूरे होंगे तो पहले रिटायर हो जाएंगे, अगर सत्तर साल की उम्र पहले हो रही होगी तो सत्तर, तो ये आप याद कर लेना, ठीक है। बीकानेर जो है राजस्थान के अंदर कोटा के बाद दूसरी टेक्निकल यूनिवर्सिटी है, कोटा के बाद दूसरी टेक्निकल यूनिवर्सिटी तकनीकी विश्वविद्यालय कौन सा है? बीकानेर वाला आता है। पहले नंबर पे कोटा, दूसरे नंबर पे बीकानेर, ठीक है। अगर स्टैटिक पोर्शन में हमसे पूछते हैं तो हमें आंसर्स आने चाहिए, ठीक है। इसको देखो, एक सेकेंड रुकना बच्चे, हाँ अभी कर लेते हैं ये क्वेश्चन और कर लेते हैं, टाइम है अभी। स्टेट गवर्नमेंट ने किसको राजस्थान इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन का जो है चेयरमैन नियुक्त किया है एक मई दो हज़ार इक्कीस को? राज्य सरकार ने एक मई दो हज़ार इक्कीस को राजस्थान विद्युत विनियम आयोग का अध्यक्ष किसको नियुक्त किया है? तो बिजली से याद कर लो बी बी एन, ठीक है, बिजली से बी एन, बिजली बन रही है ऐसे याद कर लो। तो बी एन शर्मा जी को अपॉइंट किया है, रिटायर्ड I A S officer है, ठीक है, बी एन शर्मा जी को अपॉइंट जो है इनको किया गया। बस ये तो पर्सनैलिटी नाम ही याद करना है बस आपको, ठीक है। हाँ, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आयुष प्रोटोकॉल जो बनेगा राजस्थान के अंदर, ठीक है, उसके चेयरमैन के रूप में किसको जो है नियुक्त किया गया है? थर्ड वेव, तीसरी लहर कोरोना की आने वाली है, तो उसको देखते हुए सरकार ने, केंद्र सरकार ने पहले से ही इसमें डिसाइड किया आयुष प्रोटोकॉल के अध्यक्ष जो है वो कौन रहेंगे, तो याद रखना है प्रोफेसर अभिमन्यु कुमार। आयुष अभिमन्यु, देखो आयु के अंदर यू आ रहा है लास्ट में, देखो जरा कहाँ है आयुष, आयु आ रहा है और अभिमन्यु में भी यू आ रहा है लास्ट में, तो आप कोरिलेट करके याद कर सकते हो, ठीक है। आयुष प्रोटोकॉल के अध्यक्ष किसको चुना गया है? अभिमन्यु, अगर पेपर में कंफ्यूजन होता भी है, ठीक है। आयुष प्रोटोकॉल किस लिए बनाया गया ये भी क्वेश्चन आ जाएगा। इसका पर्पस क्या है? इसका पर्पस है कोरोना की तीसरी वेव से बच्चों को बचाना, ये इसका खास पर्पस है। तो ये डायरेक्ट चल पर डायरेक्ट जो है इसके लिए क्वेश्चन आता है, ठीक है। कोरोना की तीसरी लहर से बच्चों को बचाने के लिए, सुरक्षित करने के लिए आयुष प्रोटोकॉल बनाया। इसके अध्यक्ष किसको बनाया गया? अभिमन्यु कुमार जी को इसका अध्यक्ष बनाया गया। पहले भी कोरोना से रिलेटेड जो टीम्स बनती रही हैं ये उसके सदस्य रहे ही हैं, ठीक है। क्लियर है सबको? हाँ, इसके अंदर यही बताया जाएगा बच्चों में क्या सिम्टम आते हैं, कैसे उनको बचना है, कैसे इम्यूनिटी बढ़ानी है, कैसे बच्चों की मेंटल हेल्थ पे फर्क पड़ता है, क्योंकि कोरोना के पोस्ट ठीक होने के बाद पोस्ट ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस है, बहुत मेंटल स्ट्रेस होता है, बहुत वीकनेस आ जाती है। तो अभी भी यही कहूँगी, इसको कोई लाइटली ना लो, बाहर निकलो तो मास्क लगा के ही निकलना है, ठीक है। हाँ, क्योंकि फिर हमारी पढ़ाई खराब हो जाएगी अदरवाइज। ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने, केंद्रीय सरकार ने ये टास्क फोर्स बनाई है, किसकी चेयरमैनशिप में, तो हमें तो खुश होना चाहिए, केंद्रीय उसने बनाई है सरकार ने और अपने राजस्थान के बंदों को चुना गया है, प्रोफेसर अभिमन्यु कुमार। ये कौन है, ये भी क्वेश्चन आ जाएगा। ये राजस्थान आयुर्वेद यूनिवर्सिटी जोधपुर के अंदर उसके वाइस चांसलर हैं। राजस्थान आयुर्वेद यूनिवर्सिटी जोधपुर के अंदर उसके क्या है बच्चे, वाइस चांसलर हैं। ठीक है, जोधपुर में ये जो राजस्थान आयुर्वेद विश्वविद्यालय है, इसका नाम क्या है, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन राजस्थान आयुर्वेद यूनिवर्सिटी, ये इसका पूरा नाम है, डॉक्टर सर्व सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ठीक है, हाँ, इस टास्क फोर्स में टोटल कितने सदस्य होंगे, 12 मेंबर्स होंगे। टोटल कितने मेंबर्स होने वाले हैं इसमें, 12 सदस्य होने वाले हैं। ध्यान से पढ़ लेना, इसका टेस्ट होगा संडे को 12 बजे। वहां मुझे एक क्वेश्चन गलत नहीं चाहिए जो बच्चा mharo Rajasthan से आएगा, एक बच्चे का क्वेश्चन मैं गलत ना देखूं। ठीक है, हाँ, उसके साथ यही है आयुष प्रोटोकॉल, ये सारा मैंने बता दिया। हाँ, एक क्वेश्चन और आयुष प्रोटोकॉल पे, एक क्वेश्चन तो हमने कर लिया कि बच्चों को बचाने के लिए, सुरक्षित रखने के लिए आयुष प्रोटोकॉल में कौन कौन से ट्रीटमेंट को हम लोग अपनाने वाले हैं। तो देखो बच्चे, प्रायोरिटी, प्राथमिकता जो दी जाएगी वो तो आयुर्वेद को ही दी जाएगी, उसके बाद हम बाकी सारे भी अपनाएंगे, होम्योपैथी, सिद्धा, योगा और यूनानी। ठीक है, आयुष के अंदर जो पांच आते हैं पार्ट सबको लेंगे, लेकिन प्राथमिकता किसको देंगे ये याद रख लो, आयुर्वेदा को, फिर होम्योपैथी, सिद्धा, योगा और यूनानी, लास्ट में वाई वाई वाले योगा, यूनानी। ठीक है, ऐसे चलो। ठीक है, इनिशियल फेज में जब कोविड नाइनटीन का शुरू का फेज था, तब बच्चों ये जो जोधपुर बेस्ड सर्वपल्ली राधाकृष्णन यूनिवर्सिटी है, इसने ट्रायल्स किए थे, ठीक है, आयुर्वेदिक मेडिसिन के ऊपर, और उससे बहुत सारे पेशेंट्स ट्रीट भी हुए हैं, उससे बहुत सारे पेशेंट्स ट्रीट हुए हैं, कम सिवियरिटी आई है, कम गंभीर हुए हैं पेशेंट्स। ठीक है, तो ये बहुत अच्छी बात है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने भी ये जो है, जो इस यूनिवर्सिटी ने मेडिसिन बनाई है, इसको अपनी जो है इसका रेफरेंस लिया स्टडी में, और ब्रिटिश मेडिकल जर्नल में भी ये बात पब्लिश हुई थी। तो हमारे लिए गौरव की बात है, डब्ल्यू एच ओ भी कंसीडर कर रहे हैं जो जोधपुर की यूनिवर्सिटी ने दवाई बनाई है, और ब्रिटिश मेडिकल जर्नल भी उसको कंसीडर कर रहा है। ठीक है, अच्छा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जो है नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा कहाँ पे लोकेटेड है बच्चे, जयपुर के अंदर। ठीक है, आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट के लिए प्रोटोकॉल रिलीज किया है केंद्रीय सरकार ने, ठीक है, वो हमको केंद्रीय सरकार करती ही है। ठीक है, Jaipur based national institute of Ayurveda, अगर पूछे आपसे नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ आयुर्वेदा, राष्ट्रीय आयुर्वेद संस्थान कहाँ पे लोकेटेड है, जोधपुर, जो जयपुर के अंदर। इसने जोधपुर में जो एम्स है उसके साथ मिलके और काफी सारे क्लिनिकल ट्रायल किए, ठीक है, तो उसके भी काफी अच्छे रिजल्ट हमें मिले हैं। तो मतलब राजस्थान कोविड नाइनटीन कोरोना से टैकल करने में बहुत अच्छी बैटल हम लोग फाइट कर रहे हैं। क्लियर है, ये चीज याद रखनी है। ठीक है, अच्छा, यहाँ से हम जो है मैं आपको नेक्स्ट क्लास में कराऊंगी, ठीक है, क्लियर है सबको? यहाँ से हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, किसी भी बच्चे को काम आ सकता है, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सारे वीडियोस के अपडेट्स मिले, ठीक है। तो अगली वीडियो में मिलूंगी, तब तक आप सबको मेरी तरफ से घनी घनी राम राम, कल वाली भी घनी घनी राम राम डबल, ठीक है। Thank you everyone.